हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel yoga with Prashant पर। फ्रेंड्स, आज हम हाथों के कुछ सूक्ष्म व्यायामों का अभ्यास करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने दोनों हाथों को सामने की ओर इस प्रकार से फैला लेना है और कमर और गर्दन को बिल्कुल सीधा रखना है। इसके बाद हमें श्वास और प्रश्वास का ध्यान रखते हुए ही इन सूक्ष्म व्यायामों को करना है। आपको सबसे पहले क्या करना है, हमारी ये जो सभी उंगलियां हैं इनको इस प्रकार से श्वास भरते हुए बंद करेंगे और श्वास छोड़ते हुए धीरे से खोल लेंगे। ठीक उसी प्रकार आपको यह 10 का एक स्टेप बनाना है। आपको यह स्टार्टिंग में 3 स्टेप्स करने हैं, तो आपको 10-10 के 3 स्टेप करेंगे तो यह आपके 30 स्टेप्स हो जाएंगे। यह हमारे हाथों का जो सूक्ष्म व्यायाम है, इसके द्वारा जब हम इस प्रकार से करते हैं हमारी संपूर्ण हाथ की नसें इससे खुलती हैं और संपूर्ण शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है। तो हमें सबसे पहले इन्हीं का अभ्यास करना है। इसके बाद सेकंड आता है, अपनी मुट्ठियों को बंद कर लेना है और इस प्रकार से धीरे धीरे घुमाना है। ध्यान रहे आपके चेहरे पर किसी प्रकार का कोई तनाव न रहे। आपको 10 बार इसको इस प्रकार से घुमाना है और फिर वापस इसको रिपीट करना है। 10 बार इसको वापस रिपीट करेंगे। यह हमारी संपूर्ण कलाई को Exercise देता है, व्यायाम देता है। इससे हमारी कलाई की हड्डी भी मजबूत होती है। और कुछ लोगों को यह शिकायत होती है कि कुछ महिलाओं का हाथ भी काना हो जाता है, तो उसके लिए भी यह व्यायाम बहुत ही अच्छे हैं। इसके बाद आपको हाथों को इस प्रकार से खोलना है और श्वास भरते हुए ऊपर लगाएंगे और छोड़ते हुए नीचे जाएंगे इस प्रकार से। यह भी आपको स्टार्टिंग में 10-10 बार करने हैं।
इसके बाद चौथी Exercise आती है। आपको अपने दोनों हाथों को इस प्रकार से लगा लेना है अपने शोल्डर के ऊपर और श्वास भरते हुए हाथों को ऊपर लेकर जाएंगे, श्वास छोड़ते हुए नीचे से इस प्रकार लेकर आना है। ध्यान रहे, जब इसको आगे से घुमा रहे हों तो आपकी कोहनियाँ आपस में मिलनी चाहिए इस प्रकार से। कुछ लोग इस प्रकार करने लग जाते हैं, यह इसका हमें संपूर्ण लाभ नहीं मिल पाता क्योंकि यह पोस्चर गलत हो जाता है। हमें वही तरीका आजमाना चाहिए जो बिल्कुल परफेक्ट हो। तो इस प्रकार से आप इसको करेंगे। इसके भी आपको 10 रेपिटेशन करने हैं। इसके बाद इसको वापस उसी प्रकार से 10 रेपिटेशन में कंप्लीट करना है। यह हमारे हाथों के साथ साथ हमारे शोल्डर को भी मजबूत करता है। जिन लोगों को सर्वाइकल की प्रॉब्लम है या फिर जिनकी गर्दन में दर्द है, जिनकी बैक पेन है, जिनको, उनके लिए भी ये व्यायाम बहुत ही कारगर हैं, बहुत ही लाभकारी हैं। इस प्रकार से आपको श्वास पर श्वास का ध्यान रखते हुए इन सूक्ष्म व्यायामों का अभ्यास करना चाहिए। इसके बाद अगली Exercise जो है, अपने राइट हैंड को उठाकर अपने गर्दन के पीछे से इस प्रकार से लेफ्ट हैंड से पकड़ लेना है और गर्दन हमारी सामने की ओर हो और लेफ्ट हैंड से राइट हैंड को धीरे धीरे से नीचे की ओर खींचेंगे और सामने की ओर गर्दन रहेगी। यह आपका खिंचाव यहाँ पर आता है और संपूर्ण हाथ में इसका खिंचाव आता है, जिससे आपका दर्द ठीक होने लग जाता है और इससे शोल्डर्स की भी Exercise होती है। इसके बाद आपको राइट हैंड को नीचे लेके आना है और लेफ्ट को पकड़कर इस प्रकार से यथासंभव नीचे की ओर खींचेंगे इस प्रकार से। यह Exercise हमारे अकड़े हुए कंधों के लिए बेस्ट मानी गई है। इस प्रकार से आपको 5 से लेकर 7 बार इसका अभ्यास करना है।
नेक्स्ट Exercise है, आपको अपने लेफ्ट हैंड को धीरे से बाईं ओर लेकर जाना है। उसके बाद अपने राइट हैंड को भी बाईं ओर लेकर जाएंगे और गर्दन बिल्कुल सामने की ओर रहेगी। अब धीरे से हाथों को वापस लाएंगे। उसके बाद श्वास भरते हुए राइट हैंड को राइट साइड में लेकर जाना है और फिर लेफ्ट हैंड को धीरे से राइट हैंड के पास ले जाना है। गर्दन सामने की ओर रहेगी और धीरे से वापस आ जाना है। इसको भी आप 2 से 3 बार दोहरा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप हाथों के सूक्ष्म व्यायाम कर सकते हैं। और जिन लोगों को कंधे में जकड़न रहती है, जिनको दर्द रहता है, उनके लिए ये व्यायाम बहुत ही उत्तम माने गए हैं। और कुछ आसन करने से पहले भी इन व्यायामों का अभ्यास हमें ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि हमारे अकड़े हुए शरीर को खोलने के लिए सबसे पहले सूक्ष्म व्यायाम ही महत्वपूर्ण माने गए हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप संपूर्ण हाथों के व्यायाम को करके अपने हाथों का दर्द, कंधों का दर्द ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएं और नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।